हाँ बेटा तुम तुम पीछे चौथी लाइन खड़े हो जाओ। ये बताओ ये किस पिक्चर का सीन है? As of Ultron. सही जवाब, बैठो। तुम, हाँ तुम फोन देख रहे हो, तुम खड़े हो, ये किस पिक्चर का सीन है? इन्फिनिटी इन्फिनिटी वॉर। धत, यही पढ़ा या लिखा है तुझको? ये है <clears throat> ये है गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी का सीन जिसमें थानोस को इंट्रोड्यूस किया गया था। और मैंने कहने का मतलब ये है बबुआ कि जब थानोस को इन्फिनिटी वॉर और एंड गेम जैसी मूवीज से पहले ही दूसरी अदर मूवीज में और उनके पोस्ट क्रेडिट सीन्स में इंट्रोड्यूस किया जा चुका है, तो आप क्या सोचते हो आरडीजे का डूम सीधा डूम्सडे में आएगा? नहीं, Robert Downey Jr का Doctor Doom Avengers Doomsday में तो आएगा ही आएगा, लेकिन उससे पहले ही मार्वल में ये इंट्रोड्यूस कर दिया जाएगा। किस मूवी में बताता हूँ यार, स्टेप बाय स्टेप, सब्र रखो। अब आप ये तो मानते हो ना कि मार्वल हमें गुमराह करने के मामले में एकदम एक्सपर्ट हो चुका है। चाहे नो वे होम का ट्रेलर ले लो जिससे उसने स्पाइडरमैन को गायब कर दिया था, एंड्रू गारफील्ड हमसे झूठ बोल रहे थे कि वो नो वे होम में नहीं आएंगे, लेकिन वो आ गए थे। चाहे अभी लेटेस्ट केस ले लो डेडपूल एंड वुल्वरीन का, जिसमें डैफनी कीन ए के ए एक्स ट्वेंटी थ्री बोल रही थी कि उन्हें मूवी में आने के लिए कॉल नहीं आया, वो मूवी में नहीं आएंगी, और भाई फाइनल ट्रेलर में हमारे साथ हुआ धोखा। सो कुछ उसी तरह से अब कॉमिक कॉन में ठूसो ब्रदर्स ने कहा है कि दो साल बाद मिलेंगे, यानी मार्वल फिर से हमारे साथ वही खेल खेल रहा है। मार्वल चाहता है कि फैंस ये सोचें कि आरडीजे का Doctor Doom सीधे Avengers Doomsday में आएगा, पर यहाँ पर एक बहुत बड़ा ट्विस्ट है दोस्तों। देखो Doctor Doom भले ही पूरे MCU के हीरोज के लिए एक बहुत बड़ा खतरा हो, बट उसका जो ओरिजिन है वो फैंटास्टिक फोर में ही है। वो रीड रिचर्ड्स का एक बहुत अच्छा फ्रेंड रहा है एक टाइम पर, और वैसा ही तेज दिमाग भी रखता है, और अपने इसी जीनियस दिमाग के दम पर वो ना सिर्फ दुनिया बल्कि पूरे यूनिवर्स पर कब्जा करना चाहता है, हर चीज को कंट्रोल करना चाहता है। वही क्लासिक विलन वाला माइंडसेट कि मैं पावरफुल हो जाऊं, दुनिया पर कब्जा कर लूं। मतलब मुझे तो लगता है अभी तक मैंने एक भी सुपर विलन ऐसा देखा ही नहीं होगा जो दुनिया पर और लाइक यूनिवर्स पर कब्जा ना करना चाहता हो। मतलब अमेरिका से बाहर नहीं निकले हैं, अमेरिका से बाहर किसी दूसरी कंट्री में नहीं गए, किसी मोहल्ले में नहीं गए, लेकिन कब्जा वो इनको पूरी दुनिया पर करना है भाई। अब देखो वैसे तो जो रिपोर्ट्स आती हैं, मैं डायरेक्ट आपको रिपोर्ट्स बता देता हूँ, इनसाइडर्स वगैरह का नाम या वेबसाइट्स का नाम बताकर आपको बोर नहीं करता हूँ, लेकिन कभी-कभी थोड़ा ट्रांसपेरेंसी के लिए आपको इनसाइडर्स का नाम भी बता देता हूँ। तो आज की ये जो रिपोर्ट है ये द इनसाइडर की ओर से आई है। ये मार्वल के बहुत ही जाने माने और बहुत ही पुराने काफी ट्रस्टेड इनसाइडर हैं। हालांकि इनकी ये जो अपडेट है ये मैंने पहले ही अपनी एक प्रीवियस वीडियो में बता दी थी, आप इस चीज के गवाह हो। मैंने बोला था कि आरडीजे का Doctor Doom Avengers Doomsday से पहले फैंटास्टिक फोर के पोस्ट क्रेडिट सीन में आएगा। याद है मैंने बोला था, मैंने कहा था फैंटास्टिक फोर मूवी देखने का आपका मन ना हो तो भी इसको देखने जाना, मूवी के लिए नहीं बल्कि इसके पोस्ट क्रेडिट सीन के लिए, ये बोला था मैंने, याद है आपको। सो एग्जैक्टली इसी चीज को इस रिपोर्ट में भी बोला गया है कि आरडीजे का Doctor Doom Avenger Doomsday में आकर तबाही मचाने से पहले अगले साल आ रही फैंटास्टिक फोर मूवी के मिड या पोस्ट क्रेडिट सीन में डेफिनेटली आने वाला है, उसे वहां पर इंट्रोड्यूस कर दिया जाएगा MCU में।
इसका मैं आपको प्रूफ दूंगा, मतलब एक बहुत ही लॉजिकल प्रूफ कि ये कैसे होगा। लेकिन अगर बात सिर्फ इतनी सी ही होती तो मैं उस पर वीडियो क्यों बनाता भाई, बात इससे कहीं ज्यादा बढ़कर है। आपको क्या लगता है मार्वल ने आरडीजे को ही Doctor Doom के रोल में क्यों कास्ट किया? वेल वो इसलिए दोस्तों क्योंकि Doctor Doom किसी दूसरे यूनिवर्स के टोनी स्टार्क का ही एक ईविल वेरिएंट हो सकता है, बट अभी ये चीज कंफर्म नहीं हुई है। फैंस भी इस पर बटे हुए हैं। कई फैंस का ये मानना है कि हमारा आरडीजे वाला Doctor Doom एक ईविल टोनी स्टार्क वेरिएंट है जो किसी दूसरे यूनिवर्स से आता है। वहीं कई फैंस ये भी मानते हैं ये वाला विक्टर वॉन डूम का रोल आरडीजे इंडिपेंडेंटली प्ले करेंगे, मतलब ये प्योर Doctor Doom ही होगा, इसके टोनी स्टार्क या उसके वेरिएंट वगैरह से कोई लेना देना नहीं होगा। जस्ट लाइक क्रिस इवांस ने MCU में ह्यूमन टॉर्च और कैप्टन अमेरिका इन दोनों रोल्स को किया है, सेम इसी तरह से आरडीजे भी ये रोल करेंगे। तो ये चीज़ तो अभी क्लियर नहीं हुई है, लेकिन कैसे आरडीजे को फैंटास्टिक फोर की स्टोरी लाइन में फिट किया जाएगा मैं वो बताने जा रहा हूँ। बहुत ध्यान से सुनना, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और आपको बहुत मजा आएगा। देखो फैंटास्टिक फोर में गैलेक्टस आएगा ये तो कंफर्म हो चुका है। कॉमिक कॉन में फैंटास्टिक फोर का एक टीजर भी दिखा दिया गया था जिसमें हमें रीड रिचर्ड्स और बाकी उसकी पूरी टीम दिखाई गई थी। फैंटास्टिक फोर मूवी एक अलग यूनिवर्स में 1960s के एक रेट्रो फ्यूचरिस्टिक इन्वायरमेंट में होने वाली है, ठीक है। तो ये जो फैंटास्टिक फोर का यूनिवर्स है ये बिल्कुल डिफरेंट है, लेकिन इसके साथ ही ये भी कंफर्म हो चुका है दोस्तों कि मूवी का एंड आते आते फैंटास्टिक फोर की पूरी टीम अपनी यानी अर्थ 616 की सेक्रेड टाइमलाइन में भी आ जाएगी। क्यों आएगी, कैसे आएगी? क्योंकि देखो Galactus as a main villain confirm हो चुका है फैंटास्टिक फोर के लिए। स्टोरी लाइन ऐसी रहेगी दोस्तों कि फैंटास्टिक फोर में हमें इनका ओरिजिन दिखाया जाएगा, साथ ही ये दिखाया जाएगा कि इन्हें इनके मिशन के दौरान पावर्स कैसे मिली, और फिर मेन विलन जो कि गैलेक्टस है ये इनकी दुनिया को डिस्ट्रॉय कर रहा होगा। तो ये लोग उसे रोकने का ट्राई तो करेंगे लेकिन सक्सेसफुल नहीं हो पाएंगे। और जब गैलेक्टस फाइनली इनके वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय कर देगा तो फिर वो या तो खुद अपना यूनिवर्स छोड़कर हमारी अर्थ 616 में आ जाएंगे या फिर लाइक कोई बंदा उन्हें यहाँ लेकर आएगा, लाइक क्या पता डॉक्टर स्ट्रेंज ही ले आए। लेकिन इस पूरी स्टोरी लाइन में आरडीजे का डूम कहां पर फिट होगा अब ये सुनिए आप। वेल जब गैलेक्टस फैंटास्टिक फोर के वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय कर रहा होगा तो रीड रिचर्ड्स और पूरे फैंटास्टिक फोर की टीम वो हमारे यूनिवर्स में आ रही होगी, लेकिन Doctor Doom, इनके यूनिवर्स का जो Doctor Doom होगा यानी आरडीजे का डूम, वो वहीं खड़ा खड़ा इन्हें देख रहा होगा। मतलब वो उस यूनिवर्स को उस पॉइंट पर नहीं छोड़ेगा, वो ये देखेगा कि कैसे रीड रिचर्ड्स और उसकी फैंटास्टिक फोर की टीम मुसीबत के टाइम गैलेक्टस के हाथों अपने वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय होने के लिए छोड़कर वहां से भागकर हमारी 616 में आ गई। यानी एक तरह से अपने होम को डिस्ट्रॉय करने का जिम्मेदार वो रीड रिचर्ड्स को मानेगा और फैंटास्टिक फोर की टीम को मानेगा। यानी अपने यूनिवर्स के डिस्ट्रक्शन के लिए वो सीधे सीधे फैंटास्टिक फोर को ब्लेम करेगा। कौन? Doctor Doom. और पता नहीं क्यों यार मुझे अभी से अंदर से एक ऐसी फीलिंग आ रही है कि
अगर स्टोरी लाइन एग्जैक्टली यही स्टोरी लाइन रहती है तो फिर मैं आरडीजे के Doctor Doom को सपोर्ट भी करूंगा, क्योंकि भाई ऑब्वियसली यहाँ पर कहीं ना कहीं फैंटास्टिक फोर मॉरली तो रॉन्ग होंगे ही होंगे, क्योंकि उन्होंने अपने यूनिवर्स को गैलेक्टस से मतलब एक तरह से डिवोर करने के लिए छोड़ दिया, डिस्ट्रॉय होने के लिए छोड़ दिया और वहां से भाग के हमारी अर्थ में आ गए। तो भाई हीरोज के एस्पेक्ट से देखा जाए तो भाई कोई हीरो कभी भी बैटलफील्ड छोड़कर नहीं भागता है। तो यहाँ पर आरडीजे का Doctor Doom हो या लिटरली कोई और बंदा हो, भाई वो इन पर गुस्सा तो हो ही जाएगा, इन पर हेट तो दे ही देगा। सो, इसके बाद जब आरडीजे इन्हें ब्लेम करेंगे, आई मीन आरडीजे का Doctor Doom जब इन्हें ब्लेम करेगा अपने यूनिवर्स के डिस्ट्रक्शन के लिए, सो वो इनसे बदला लेने इनके पीछे पीछे हमारी 616 वाली अर्थ पर आएगा। और जब वो यहाँ पर आएगा तो वो फैंटास्टिक फोर को हंट करना चाहेगा, उन्हें मारना चाहेगा, लेकिन तब तक फैंटास्टिक फोर जो है वो हमारी अर्थ के एवेंजर्स से काफ़ी ज़्यादा घुल मिल चुके होंगे और इसीलिए फिर ये डूम वर्सेस फैंटास्टिक फोर का battle Doom versus Fantastic Four and Avengers बन जाएगा, यानी avengers doomsday इसका नाम इसीलिए डाला गया है और ये एक्चुअल में एक परफेक्ट टाइटल है दोस्तों इस मूवी का। एक बार आपको फैंटास्टिक फोर की रिलीज डेट फिर से बता देता हूँ, जुलाई 25, 2025। आरडीजे का Doctor Doom का रोल प्ले करना गाइस कई रीजंस के चलते परफेक्ट है, लाइक आरडीजे का स्टार पावर, उनके नेक्स्ट लेवल एक्टिंग स्किल्स और सबसे बड़ी बात जब वो स्पाइडरमैन और वॉर मशीन इन सबसे भाई मिलेंगे तो इनका जो रिएक्शन होगा वो देखना बहुत ज्यादा मजेदार होगा। मतलब लाइक फॉर एग्जांपल ले लो, पीटर जिस टोनी स्टार्क को एज अ फादर फिगर और एज अ मेंटोर देखता था, उसे जब वो ऐसे भयंकर इविल वर्जन में देखेगा तो भाई उसका क्या रिएक्शन होगा और वो कैसे खुद को प्रिपेयर करेगा उससे लड़ने के लिए जिसे वो कल तक अपने मेंटोर की तरह देखता था। और सेम यही चीज वॉर मशीन और दूसरे एवेंजर्स के साथ भी होगी, तो ये देखना बहुत बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा। भाई आरडीजे के डूम को देखकर पीटर को तो लिटरली मिर्गी आने वाली है और उसको मोजा तो पक्का सुंघाना पड़ेगा। और मैं पहले भी आपको बता चुका हूं कि RDJ Doctor Doom के रोल के लिए पहले भी ऑडिशन कर चुके हैं जब इन्हें टोनी स्टार्क का रोल नहीं मिला था। तो टेक्निकली देखा जाए तो it's not his first time playing Doctor Doom. हाँ, स्क्रीन पर तो ऑफिशियली फर्स्ट टाइम है, बट ऑफ स्क्रीन जहां पर ये पहले भी ऑडिशन कर चुके हैं तो ये सेकंड टाइम Doctor Doom का रोल प्ले करने वाले हैं। इसके अलावा गाइस आरडीजे का डूम फैंस को कैंग को बुलाने में और ज्यादा मदद करेगा और भाई क्या पता कैंग की स्टोरी लाइन को खत्म करने के लिए मार्वल आरडीजे के Doctor Doom से मल्टीवर्सल काउंसिल ऑफ कैंग्स जो था उसे पूरी तरह से डिस्ट्रॉय करा दे और इससे होंगे दो फायदे। बेसिकली एक तो कैंग की स्टोरी लाइन ऑफिशियली खत्म हो जाएगी और दूसरा हमें कैंग से भी एक bigger serious multiversal level threat Doctor Doom के तौर पर देखने को मिल जाएगा और उसकी अल्टीमेट डिस्ट्रक्शन वाली सुपर पावर्स भी अच्छे से MCU में सेटअप हो जाएंगी, उसका पूरा खौफ बन जाएगा MCU में। तो भाई इस वीडियो को फाइनल वर्डिक्ट तो यही है कि आरडीजे का Doctor Doom अगले साल आने वाली फैंटास्टिक फोर के मिड या पोस्ट क्रेडिट सीन में डेफिनेटली आएगा। फैंटास्टिक फोर में ऐसा करना, आप सो जाना और पोस्ट क्रेडिट सीन के आते आते मतलब उस टाइम का अलार्म लगा लेना और जब अलार्म बजे तो जग के पोस्ट क्रेडिट में आरडीजे के Doctor Doom को ऑन स्क्रीन देख लेना।
खुश हो जाना, आइसक्रीम खाना, घर वापस आ जाना। एनीवेज ये तो मजाक था, लेकिन सच में आरडीजे का Doctor Doom अगले साल फैंटास्टिक फोर में इंट्रोड्यूस कर दिया जाएगा, सो उसके लिए आप तैयार रहना, उस मूवी को आप कतई मिस ना करना। सो गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे आप कर दो लाइक एंड चैनल को कर लो सब, नोटिफिकेशन को ऑल पर डालना भी कतई मिस ना करना, क्योंकि और भी तमाम सारी अपडेट्स है भाई। सो गाइस अपना ख्याल रखिए आप, मेरा नाम है Himanshu and I will see you in next one. Bye bye, tata.